Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए Penny stock ट्राइडेंट लिमिटेड की बात करेंगे। यहाँ पे ट्राइडेंट यानी कि तहलका मचा दिया पाँच छः रुपये के लेवल से स्टॉक ने बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न, पैसा आपका तीन गुना कर दिया। लेकिन आज इसके क्वार्टरली नतीजे आए हैं तो प्रॉफिट देख के बिल्कुल हैरान होने वाले हो आप। भाई इतनी कमाई कहाँ से कर ली, कैसे कर ली, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में आएंगे, उन सारे क्वेश्चंस का आंसर देंगे यहाँ पे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। टेक्निकल एनालिसिस के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके, और demat account के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक कीजिए, उस पर क्लिक करके अपना demat account ओपन कीजिए, तभी तो आप आईपीओ में अप्लाई कर पाओगे। क्योंकि रेलवे का, आईआरएफसी का आईपीओ, इंडिगो पेंट्स का आईपीओ, आगे एलआईसी का आईपीओ, बहुत सारे आईपीओ लाइंड अप हैं, तो जल्दी से तैयारी कर लीजिए। ट्राइडेंट लिमिटेड की बात कर रहे हैं, आज आया है रिजल्ट, जबरदस्त धमाका, जबरदस्त प्रॉफिट कमा के इसने दिया है। आज के कारोबार को अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास का ये आज का प्राइस इसका देखने को मिल रहा है। डिलीवरी की बात करूँ तो फोर्टी टू परसेंट की डिलीवरी देखने को मिल रही है। रिजल्ट कब आया, सबसे इंपॉर्टेंट बात, कब आया, किस टाइम पे आया, ढाई बजे के आसपास रिजल्ट आया। तो रिजल्ट का असर देखिए, रिजल्ट का असर, रिजल्ट कैसा रहा, सबसे पहले रिजल्ट कैसा रहा इसके ऊपर फोकस करते हैं। तो जो फिगर्स है, सारी फिगर्स क्या है, मिलियंस में है, और मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके इन फिगर्स को यहाँ पे बताने वाला हूँ, करोड़ में कन्वर्ट करके। तो कंसोलिडेटेड नंबर्स की यहाँ पे बात करेंगे। जो नंबर मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है टोटल इनकम की अगर मैं बात करूँ तो ये देखिए वन थ्री जीरो एट, क्योंकि वन थ्री जीरो एट क्योंकि मिलियंस में है, और ये तेरह सौ करोड़ का कंपनी ने अपना रेवेन्यू दिखाया है दिसंबर वाले क्वार्टर में, जो कि अगर मैं पिछले साल की बात करूं, पिछले साल दिसंबर में कितना था, वन जीरो नाइन जीरो। अब आप कहोगे भैया ये तो अच्छा जंप देखने को मिला है, ओवरऑल अगर आप देखोगे तो बढ़िया जंप यहाँ पे रेवेन्यू में देखने को मिल रहा है। क्या यही चीज़ प्रॉफिटेबिलिटी की ओर भी गई है या नहीं गई है? अब प्रॉफिटेबिलिटी की ओर इस चीज़ को देखेंगे, समझेंगे कि कैसा रहा, क्योंकि लास्ट टाइम पे रेवेन्यू तो था, खर्चे भी थे, खर्चे थे तो भाई आपका यहाँ पे पूरा का पूरा जो देखिए प्रॉफिट बिफोर एक्सेप्शनल आइटम में देखूं तो मात्र चौवालीस करोड़ का था, जो कि इस बार कितना है, एक सौ पचास करोड़ का। अब आपको क्या Penny stock तो है ये, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी बड़ी ज़बरदस्त है, डेढ़ सौ करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी तो बहुत ही बढ़िया रहती है, तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा ये नंबर। और पिछली बार कितना था, चौवालीस करोड़ का। और यही चीज़, क्योंकि ये सारी फिगर्स क्या है मिलियंस में, मैं आपको फिर से रिपीट करूंगा, ये सारी फिगर मिलियंस में है, लैक्स में नहीं है, तो इसीलिए आप यहाँ पे देखोगे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स 42.4, और इस बार कितना हो गया ये 149 करोड़। वह 42 करोड़ से 149 करोड़ तक जाना सीधे सीधे आप देख रहे होगे भाई ये बिफोर टैक्स है, तीन गुना हो गया। चलिए सारी चीज़ें छोड़िए, अब नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करते हैं। एक बात याद रखें हमें हमेशा, जब तक रिजल्ट आपके पास आता है, जो बड़े लोग होते हैं ना वो रिजल्ट की कैलकुलेशन वगैरह सब कुछ पहले करके बैठे होते हैं, हिसाब किताब लगा के बैठे होते हैं, तो शेयर पहले ही भाग जाता है। ऐसा कुछ होने वाला है उससे पहले आपने देखा होगा इस शेयर में ऑलरेडी पाँच छः रुपये के लेवल से ये स्टॉक पंद्रह सोलह रुपये के आसपास आ चुका है, यानी कि ट्रिपल हो चुका है तब से।
अब ये प्रॉफिट देखिए अब आप कितना है, 37 करोड़ का नंबर, और इस बार कितना हो गया 112 करोड़ का। ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है 37 करोड़ और यहाँ पे 112 करोड़, सीधे सीधे नंबर क्या आपका ट्रिपल हो चुका है। ट्रिपल कितना, ट्रिपल। अब आपको बहुत ही अच्छी बात। अब ये कैलकुलेशन तो आपने सारी देखी, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन में जो आपको दिखाना चाहूंगा वो है अर्निंग पर शेयर की। अर्निंग पर शेयर आपका सारा डाउट क्लियर कर देता है कि भाई हिसाब किताब क्या है, मतलब एक शेयर के ऊपर अर्निंग कैसी है। तो आप ये देख सकते हो खुद ही, 7 पैसे का अर्निंग था सबसे पहले इसका, इस बार कितना हो गया ऑलमोस्ट 22 पैसे। अब आप कहोगे वाह, अब, अब, अब लगा लीजिए हिसाब, सीधे सीधे 3 गुना से भी ऊपर है, इंटू 3 है, तो 7 पैसे इस बार कितना हो गया 22 पैसे का। तो बहुत ही बढ़िया मुझे ये नंबर लगे कंपनी के इस बार जो नंबर दिखे हैं और लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। लेकिन, लेकिन भाई ये तो सारी चीज़ें आई हैं, अब जो अप्रिशिएट करेगा ये शेयर मल्टी बैगर स्टॉक तो है, कोई कमी नहीं है, और डिविडेंड वाला स्टॉक भी है ये। अब ये सारी चीज़ें देखिए और आज की डेट में ट्राइडेंट के शेयर को देखेंगे कब कब आप ट्राइडेंट, ट्राइडेंट के शेयर, क्योंकि हम आपके लिए जितनी बार भी हमने ट्राइडेंट को ट्रैक किया है टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे कैसे कैसे कहाँ मूवमेंट हमें देखने को मिल रही थी ट्राइडेंट को, हमने तसल्ली से इसको देखा और इसने हमें बहुत बढ़िया बढ़िया अपॉर्चुनिटीज़ दी और बहुत सारे लोगों ने अच्छा खासा मुनाफा भी इस स्टॉक में कमाया। लेकिन जब भी स्टॉक को हम टेक्निकल फ्रंट पे एनालाइज करने की कोशिश करते हैं तो हमारा मेन गोल रहता है कि स्टॉक को एंड टू एंड पर्सपेक्टिव से एनालाइज करें ताकि आप उस स्टॉक में मैक्सिमम फायदा ले पाएं। अब मैक्सिमम फायदा लेना, जैसे कि ये पूरी की पूरी मार्च से लेके मार्च से लेके अप्रैल मई जून तक पहली रैली थी। पहली रैली तक ये हमारी नज़रों में ज़्यादा नहीं था, लेकिन पहली रैली के बाद जब करेक्शन आई ना तो ये हमारी नज़रों में, उसके बाद जो अगस्त सितंबर के महीने थे, अक्टूबर नवंबर के, ये हमारी नज़रों में आ गया, क्योंकि हमें पता था भाई ये पहली करेक्शन जब रिजॉल्व होगी तो जो अगली इम्पल्स स्टार्ट होगी उस इम्पल्स के अंदर हमें बहुत सारी अलग-अलग तरीके की, अलग-अलग कैटेगरी की अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहेंगी। तो इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि भाई जो Stock Market का ए बी सी डी है ना, उसको देख लीजिए। ये Stock Market के मतलब ये मान के चलिए कि बेसिक अवा कौखा यही हैं, इसी से सेंटेंस आपके बनेंगे। एक बार आपने एक इम्पल्स पकड़ ली ना कोई भी, वो इम्पल्स को आप देखते रहोगे तो उसी में आपको बहुत सारी छोटी-छोटी अपॉर्चुनिटीज मिलती रहेंगी अलग-अलग तरीके की। अलग-अलग तरीके की मतलब वो आपके गोल के ऊपर डिपेंड है। अब स्टॉक का प्राइस काफ़ी ऊपर और देखिए मंथली पे 80 के आरएसआई पे पहुंच चुका है, जो कि काफ़ी अब, अब फ्रेश इन्वेस्टमेंट आपकी रिस्की होगी। लेकिन हाँ, करेक्शन आके आपके गोल, छोटे गोल के लिए आपकी इन्वेस्टमेंट, अभी कुछ दिन पहले कोई यहाँ पे हमसे पूछ रहा था भाई ट्राइडेंट में अब खरीद ले शेयर को, मैं सीधे सीधे क्लियर कट आपको बता दूं भाई, जब आपका रिस्क कम रहे और आपका गोल आपको पता होना चाहिए, वो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे अच्छी बात है। क्योंकि ये जो एरिया था ना काफ़ी बढ़िया एक्युमुलेशन एरिया था और यहाँ पे हमारा रिस्क कितना था, मात्र एक रुपये का, पाँच नब्बे का स्टॉप लॉस था। और इस एरिया में हमने बहुत सारी वीडियोस आपके लिए क्रिएट करी थी भाई कभी भी ये एरिया पार होगा तो बड़ा धमाका। सेकंड टाइम जब दोबारा करेक्शन आई रैली के बाद, फिर से देखिए स्टॉप लॉस देखिए कितना कम रिस्क है और ये स्टॉक बिल्कुल मूविंग एवरेजेस के पास पास ही था। तो ये एरिया, और थर्ड देखिए बिल्कुल ये बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी यहाँ पे फिर से तैयार हुई दस रुपये के लेवल के आसपास।
तो ये अपॉर्चुनिटीज, क्योंकि इस स्टॉक को अगर आप पुराने वीडियोस देखें और ऊपर डिस्क्रिप्शन में हम लिंक भी दे देंगे आपको ट्राइडेंट के, और आई बटन पे क्लिक करके भी आप देख सकते हो कुछ वीडियोज जो आपके साथ हम शेयर करेंगे। यहाँ पे जब ये सात रुपीज़ के आसपास था, सोचिए जरा भाई क्या ज़बरदस्त ये परफॉर्मेंस यहाँ पे ट्राइडेंट की। उसके बाद देखिए अब आपको क्या सात छः सात रुपये के लेवल से सत्रह अठारह रुपये के लेवल तक, यानी कि पैसा आपका ऑलमोस्ट तीन गुना के आसपास हो जाना है, कितना बढ़िया है। लेकिन अपॉर्चुनिटीज कहाँ कहाँ, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तीन बढ़िया अपॉर्चुनिटीज। उसके बाद रैली, अब फिर से करंटली अभी क्या है भाई, करेक्शन इन प्रोग्रेस है, let the correction resolve. But अब इस टाइम पे क्या होगा, अब जो आपका गोल होगा ना वो लंबा, यानी कि वीकली मंथली के बेसिस पे नहीं, अब वो छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से होगा। हाँ, ये जो आप देख रहे हो इस तरीके के आप डेली के हिसाब से, जैसे कि यहाँ पे आपने देखा डेली की करेक्शन रिजॉल्व हुई पहली रैली, अब डेली और ये आपका स्टॉप लॉस, सोचिए समझिए, क्योंकि अब इसको जरूरी नहीं कि ये सत्रह के लेवल को पार कर दे या इसके ऊपर चला जाए, तो आपका रिस्क कम से कम होना चाहिए। और आपके हमेशा आपके एंट्री पॉइंट, आपके स्टॉप लॉसेस, सब कुछ आपके गोल के ऊपर डिपेंड होता है। आप क्या चीज़ प्ले करना चाहते हो, किस तरीके के सिचुएशन में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, वो इंपॉर्टेंट होता है। और एक बार स्टॉक काफ़ी दूर, जैसे इंडिया मार्ट के ऊपर ही अभी आ, किसी ने कमेंट किया था, तो हमने वहाँ इंडिया मार्ट के ऊपर भी उनको क्लियरली बताया था भैया आठ हज़ार के ऊपर अभी आप खरीदोगे शेयर को तो देखिए अभी रिस्क आपका बहुत ज़्यादा है। हाँ, लेट द करेक्शन रिजॉल्व, उसके बाद फिर आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। जैसे फिफ्टी टू फिफ्टी हंड्रेड के लेवल के, फिफ्टी टू हंड्रेड के लेवल के आसपास बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी। उससे पहले थर्टी एट हंड्रेड के लेवल के आसपास इंडिया मार्ट में बढ़िया अपॉर्चुनिटी थी। उससे पहले अगर मैं देखूँ तो ट्वेंटी टू हंड्रेड के लेवल पे हमने आपके लिए तीनों टाइम पे आपके लिए वीडियो क्रिएट किए थे वहाँ पे इंडिया मार्ट के भी। तो कोई भी स्टॉक क्यों ना हो, आपका मेजर गोल है लेट द करेक्शन रिजॉल्व. आप देख सकते हो कितना सिंपल है। मैं आपको कभी भी हमेशा आपको यही कहता हूँ कि जब मार्केट में गिरावट आ रही होती है ना, जैसे अभी मार्केट बिल्कुल पीक पे पहुंच चुका है, अब करेक्शन सबको पता है इन प्रोग्रेस आएगी करेक्शन, तो वो करेक्शन आपके लिए अपॉर्चुनिटी लेके आती है। जैसे ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को आप देखोगे इस तरीके से सिचुएशन बहुत जगह देखने को मिला, वापसी हुई, एक दो दिन हॉल्ट पीरियड आया और फिर से बड़ा धमाका। इसी में नहीं, चाहे टाटा मोटर्स में देखो, आयशर मोटर में देखो, बहुत सारे सेगमेंट में। तो एक पर्टिकुलर स्टॉक जब आपको मिलता है ना, जैसे हमको उस टाइम पे टाटा मोटर्स हमने देखा, उसके बाद हमने सारे स्टॉक्स एनालाइज किए ऑटो सेगमेंट के और भी तरीके के, आपको एक पर्टिकुलर स्टॉक मिलता है, वो आपके लिए एक आइडेंटिफिकेशन हो जाता है कि भैया इस तरीके के इन स्टॉक्स में अगर एफएमसीजी का कोई ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज या फिर नेस्ले, टाटा कंज्यूमर ये भागने की तैयारी कर रहे हो तो, तो अपने पीयर ग्रुप के साथ के स्टॉक्स में भी आपको सिमिलर टाइप की सिचुएशन मिलती है। तो ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसको अभी को कभी इग्नोर नहीं करना चाहिए। देखिए ट्राइडेंट की हम बात कर रहे थे, कहाँ से कहाँ पहुँच गए देखिए। और फिलहाल ट्राइडेंट के शेयर में अगर मैं देखूँ तो मुझे अभी जो सिचुएशन है ये करेक्शन इन प्रोग्रेस है। अगर मैं यहाँ पे ये देखूँ कि ये करेक्शन का जो फिफ्टीन पॉइंट नाइन जीरो का ये लेवल यहाँ पे क्रॉस होता है तो हम कहेंगे हाँ भाई ये करेक्शन जो है वो रिजॉल्व होने का नाम ले रही है। फिलहाल आप देखिए कि किस तरीके से यहाँ पे हैवी सेलिंग इस रेंज में देखने को मिली थी। हैवी सेलिंग मैं इसको कहूँगा देखिए, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग भाई यहाँ से यहाँ इतनी दूर जाएगा तो प्रॉफिट बुकिंग को देखने तो मिलेगी, लेकिन रिजल्ट अच्छा आया है और रिजल्ट का आज का असर भी आप देख सकते हो कि कैसा रहा लास्ट के टाइम पे, क्योंकि मार्केट ने भी यहाँ पे आपको इस तरीके की सिचुएशन में डाला कि आज मार्केट में भी करेक्शन बहुत ज़बरदस्त तरीके से देखने को मिली। फ्राइडे भी करेक्शन थी, आज भी करेक्शन थी, तो रिजल्ट आते ही शेयर में देखिए इस तरीके से डाउन साइड का आपको मोशन देखने को मिल रहा है आज की डेट में। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और हमेशा याद रखें, Stock Market में risk management is a top priority thing. And thank you, thank you for watching the video.